ग्रिम भाइयों की कहानियाँ। जूती वाले बिल्ली। एक चक्की वाले की तीन बेटे, एक चक्की, एक गधा और एक बिल्ली थी। इसके बेटी बेटा चक्की पीसा करती थी, गधा अनाज लाता और आटा था और बिल्ली का काम था कि चूहों को पकड़े। जब चक्की वाले फौत हो गया तो तीनों बेटों ने इसके जायदाद तीन हिस्सों में बांट ले। सबसे बड़ा बेटा को चक्की मिले, दूसरे को गधा और तीसरे को बिल्ली मिल गई और इस बेचारे के लिए और कुछ नहीं रहा। वो गमगीन हुआ और ख़ुद को कहने लगा, सबसे बड़ा तो मेरे साथ हुआ, मेरा सबसे बड़ा भाई चक्की पीस सकता है और दूसरा अपनी गद्दी पर बैठ के सफ़र कर सकता है। मैं इस बिल्ली का क्या करूँ? मैं इसके फिर से अगर दस्ताने है बनो तो काम ख़त्म है। सब सुनकर बिल्ली बोले, मेरी बात सुनो, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं कि मेरे फिर से दस्ताने बनवाओ, मुझे बस जूती बनो दो ताकि मैं बाहर निकल सकूँ और दूसरे लोगों से गल मिल सकूँ। मेरे इस तरह मदद करोगे तो इसमें तुम्हारी भी मदद है। चक्की वाले का बेटा हैरान हुआ, ये बिल्ली तो बोलनी है। अभी मोची गुजर रही था कि इसने इसको अंदर बुलाया और इससे बिल्ली के लिए जूती बनवाया। जैसे है जूती बन गई तो बिल्ली ने पहन लिया और एक बोरी ले कर इसमें दाने डाले और बोरी को एक धागा से ऊपर से बांध दिया और एक इंसान की तरह बोरी कंधे पर लटका के दो टांगों के साथ बाहर को निकल गई। इस वक्त एक बादशाह था जिस की हुकूमत थी। इसको मुर्गी बहुत पसंद थी, लेकिन इसको ये दिखा था कि कहीं भी मुर्गी नहीं मिलती थी। सारा जंगल मुर्गियों से भरा हुआ था, लेकिन वो किसी के हाथ आई और कोई भी शिकारी उनको पकड़ा ना सकता। बिल्ली को ये बात मालूम हुई और इसने सोचा कि वो यकीनन मुर्गी पकड़ा सकेगा। जब वो जंगल में पहुँचते तो इसने वो बोरी खोल कर रख दिया और धागा खोल कर घास के पीछे छुप गई। फिर उसने इंतज़ार किया। मुर्गियाँ थोड़ी देर के बाद है उन लगी और एक एक करके बोरी में बैठती गई। जब एक अच्छी तादाद बोरी में आती हो गई तो बिल्ली ने देखा, धक्का खींच कर बोरी बंद कर दिया और मुर्गी का गला मरवाड़ा दिया। इसने बोरी फिर अपनी कंधे पे डाले और सीधी बादशाह महल की तरफ़ गई। बादशाह के पहरेदार बोलने लगी, रख, रुको, कहाँ जाती हो? बिल्ली जवाब देती लगी, बादशाह के पास। पहरेदार ने कहा, एक बिल्ली और वो भी बादशाह के महल में दाखिल हुआ। इसने जो दो एक दूसरा बोला, बादशाह तो अक्सर है, होती है, हो सकता है कि वो बिल्ली को देखकर खुश हो जाए। बिल्ली जब बादशाह के सामने पहुँचता और एहतराम से सलाम किया, मेरा मालिक बादशाह की खिदमत में मुर्गियाँ बेचता है, जिनको इसने खुद पकड़ा है। बादशाह सेहतमंद मुर्गियाँ देख के बहुत हैरान हुआ और बहुत खुश हुआ। इसने बिल्ली को हुक्म दिया कि जितना सोना उठा सकती हो, इतना उठा कर ले जाओ। ये अपने मालिक के लिए जाओ और इसको मेरी तरफ़ से शुक्रिया कहना। बेचारा चक्की वाले का बेटा घर खिड़की में बैठा गमगीन था कि इसने अपना आखिरी पैसा बिल्ली की जूतों में लगा दिया। हालाँकि बिल्ली से तो कोई फ़ायदा नहीं आसे। वक्त बिल्ली आ पहुँचती कंधे से बोरी उतार कर खोले और सोने सोने को अपने मालिक के सामने डाल दिया। मेरे जूतों के बदले ये सोना ले लो। बादशाह भी तुम्हें सलाम करता है और तुम्हारी शुक्रगुजार है। इसका मालिक सोना देखकर बहुत खुश हुआ, लेकिन मुकम्मल तौर पर समझ ना सका क्या हुआ रही है। बिल्ली जूते उतारते वक्त इसको सब कुछ बताएगी। तुम्हारे पास अब काफ़ी पैसे है, लेकिन मैं कल फिर जूती पहनकर निकलोगे ताकि तुम और भी अमीर हो जाओ। मैंने बादशाह को भी बताया था कि तुम एक नवाब हो। अगले दिन बिल्ली जिस तरह इसने कहा था फिर शिकार के लिए निकल और फिर सोना सुना लिए। घर घर कोई वो इतनी मशहूर हो गई और वो महल आती जाती थी। एक दफ़ा बिल्ली बादशाह की बावर्ची में खड़ी हुआ कर अपनी बात गर्म कर रही थी कि टांगे वाला आया और गुस्सा से कहने लगा, ये बादशाह और शहजादी अजीब है। मैं होटल में जाकर बैठता है ताकि कुछ लो और पियो ताकेल फ़ौरन वो कहने लगी कि मैं उन्हें समंदर की तरफ़ ले जाऊँ। जैसे है बिल्ली ने ये सुना, वो अपने मालिक की जानिब भाग गई और इस बता ले गई, अगर तुम एक नवाब और अमीरदार बना चाहते तो मेरे साथ आओ। और समंदर में तेरी चक्की वाले ने आगे से कुछ ना पूछा और फ़ौरन बिल्ली के साथ समंदर की तरफ़ गया और इसमें तीरी लग गया। बिल्ली ने इसके कपड़े लिए और उन्हें छुपा दिया। अभी बिल्ली ने कपड़े छुपाया थी, बादशाह आ गया। बिल्ली ने फ़ौरन ऊँचे ऊँचे चलाना शुरू कर दिया। वो कहने लगी, बादशाह सलामत, मेरा मालिक अभी पानी में है और अभी एक चोर आया था जो उनके कपड़े चुरा के लिए गया है। अगर उनको फ़ौरन ना निकला गया तो वो मर जाएगी। जैसे बादशाह ने ये सुना, इसने अपने कारवान को रुकवा और एक आदमी को भेजा जो महल से कपड़े लाए। चक्की वाले ने खूबसूरत कपड़े पहन और क्यों कि बादशाह को मुर्गे की वजह पहले से भी शुक्रगुजार था। बादशाह ने से अपने साथ टांगे में बैठ लिया। शहज़ादी भी खुश हुई क्योंकि नवाब खूबसूरत और जवान था और ऐसी पसंद आया। बिल्ली आगे निकल गई और एक ऐसी जगह पहुँच जहाँ सौ से ज़्यादा लोग घास काट रहे थे। है किस फ़सल है? ये किसकी फ़सल है? बिल्ली ने पूछा। ये एक बड़ा जादूगर की है। बिल्ली ने कहा, सुनो, अभी इधर से बादशाह गुजरेगा और जब वो पूछे कि ये फ़सल किसकी है, तुम लोगों ने जवाब देना है कि नवाब की है। अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम्हें मार डालोगे। बिल्ली आगे गई और एक मक्की की फ़सल के पास पहुँची। वो फ़सल इतना बड़ा थी कि बंदा आँखों से ऐसे पूरा ना देख सकता। उधर दो सौ ज़्यादा लोग काम कर रही थी। ये किसकी मक्की है? ये जादूगर की है, लोग कहने लगी। बिल्ली ने कहा, सुनो, अभी उधर से बादशाह गुजरेगा और जब वो पूछे कि ये फ़सल किसकी है तो तो तुम लोग ने जवाब देना है कि नवाब के है। अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम्हें हमारा डा, डालो के आखिर। फिर बिल्ली एक जंगल के पास अब पहुँची। तीन सौ ज़्यादा लोग दरख्त काट रहे थे। ये किसका जंगल है? ये जादूगर का है, लोग कहने लगे। बिल्ली ने कहा, सुनो, अभी इधर से बादशाह गुजर गुजरेगा और जब वो पूछे कि ये जंगल किसका है तो तुम लोगों ने जवाब देना है कि नवाब का। अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम्हें मार डालूँ। बिल्ली आगे निकल गई और जैसे वो जा रही थी लोगों के खौफ था, क्योंकि वो इंसानों की तरह बड़ी वक़ार से चल रही थी। वो जादूगर के किला के सामने पहुँचते और अंदर चल गई। जादूगर ने ऐसे देखा और पूछने लगा कि तुम इधर क्या चाहती? बिल्ली ने अदब से कहा कि मुझे सुना को एक आया है, तुम एक जानवर में बदल सकती। बेशक था बड़ी बार दिया, लेकिन मुझे लगा है कि एक हाथी बना तेरे लिए भी नामुमकिन हो गया, इसलिए मैं आया हूँ ताकि ख़ुद अपने आँखों से ये देख सकूँ। जादूगर फ़ख्र से बोला कि मेरे लिए बहुत आसान काम है और इस वक्त एक हाथ बन गया। बिल्ली ने हाँ कि ठीक है, लेकिन क्या शेर भी बन जाओगे? जादूगर कहने लगा, ये भी कुछ नहीं और शेर बन के इसके सामने खड़ा हो गया। बिल्ली डर गई और कहने लगी, ये तुम्हें कभी नहीं सोच सकती है कि तुम से बड़ा जादूगर हो गए, लेकिन मुझे लगता है कि ये तुमसे नहीं होगा। जादूगर अपने तारुफ सुनकर खुशी से कहने लगा, जी हाँ मेरी बिल्ली, ये भी मैं कर दिखाता हूँ। और चूहा बन कर भागने लगा। बिल्ली इसके पीछे भागी और इस छलांग मार कर पकड़ी के खा लिया। बादशाह अभी नवाब और शहजादगी के साथ टांगे में सैर कर रहा था और इस फसल के पास आया। ये किसका घास है? बादशाह पूछने लगा। ये सब नवाब साहब है। सा सारियों ने कहा कि बहुत अच्छी फसल है नवाब साहब। इसके बाद वो मक्की की फसल पहुँचते और बादशाह पूछने लगा कि ये किसका मक्की है? उन्होंने बता गया कि ये नवाब साहब की है। आया नवाब साहब, क्या खूबसूरत फसलें हैं। अब फिर वो जंगल की तरफ गई। बादशाह फिर पूछने लगा कि ये किसका लकड़ी है? लोगों ने बताया कि ये नवाब की है। बादशाह और भी ज़्यादा हैरान हुआ और इसने कहा कि अब तो एक मालदार शख्स लगी है, मुझे नहीं लगा कि मेरा जंगल भी इतना खूबसूरत हो। आखिर वो इस किला पे ऊँचे बेले सीढ़ियों के कपड़े थे जिससे ये टांगा रखा। बिल्ली भाग गई और टांगे की दरवाज़ा खोला और कहा कि बादशाह आपको मेरे मालिक के किला पर खुश आमदीद।
बादशाह इत्र और किला देखकर हैरान हुआ। नवाब शहज़ादी को ले कर अंदर गया। सारा किला सोने और हीरों से भरा हुआ था। शहज़ादी और नवाब की शादी तय पाई गई और जब बादशाह फ़ौत हुआ तो वो चक्की वाले बादशाह बना और जूती वाली बिल्ली इसका पहला वज़ीर बना।